नमस्ते, कैसे हैं आप सब लोग? भगवान जी jab dete hain तो छप्पर फाड़ करके देते हैं, लेकिन देते कब हैं? कब देते हैं? <laughs> जब हम रेडी होते हैं। हम रेडी कब होते हैं? जब आप वो चीज़ को अपनी लाइफ में उतारने के लिए उस लायक बन जाते हो और आपकी जो एनर्जी होती है वो ये बोल रही होती है कि यस आप रेडी हो। उसके लिए आपके शब्दों की ज़रूरत नहीं है, आपके हाव भाव की ज़रूरत नहीं है, आपकी सिर्फ और सिर्फ फीलिंग और एनर्जी की ज़रूरत है। अब ये हो कैसे? बड़ा ही आसान है। आप अपने आप को अगर रिसीविंग मोड में लेकर के आना चाहते हो, आप ये चाहते हो कि वो जो छप्पर फाड़ करके भगवान जी जो देते हैं तो कब देते हैं, वो तो हमें समझ में आ गया कि हम जब रेडी होते हैं। हम रेडी कब होते हैं? जब हम ये स्वीकार करना स्टार्ट कर देते हैं कि हम अच्छा महसूस कर रहे हैं। देखिए, अगर आप दुखी महसूस कर रहे हो, आप परेशान हो, आप बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में हो, तो आपको सिर्फ और सिर्फ तकलीफ़ ही मिलेगी छप्पर फाड़ के, ये याद रखिएगा आप। आप खुश हो तो खुशी मिलेगी छप्पर फाड़ के, आप रिलैक्स हो तो आपका रिलैक्स होना मिलेगा छप्पर फाड़ के, because वही एनर्जी है जो आपकी ये बता रही है कि आप रिसीविंग मोड में हो। जब एक विद्यार्थी रेडी हो जाता है, एक स्टूडेंट रेडी हो जाता है, तो टीचर्स अपने आप अपेयर हो जाते हैं। जब हम ज्ञान के लिए तैयार हो जाते हैं तो ज्ञान अपने आप अपेयर हो जाता है और हमारे लाइफ में आना स्टार्ट हो जाता है। रास्ते वो खोजता है देने के, हमारी लाइफ में वो चीज़ हो जाने के। आप खुद देखिए ना, आपने बचपन से लेकर के अभी तक जो कुछ भी पाया है वो रास्ते अपने आप पहले खोजे गए थे आप तक आने के लिए। आप वहाँ पर उस रास्ते पर अनजाने में जाकर के नहीं खड़े हो गए हैं। वो जो भगवान है ना, वो जो आपके अंदर भी बैठा हुआ है ना, जिसको हम ऐसे भी इशारा करते हैं तो ऐसे भी इशारा करना चाहिए। और देखिए कि यहाँ से क्या दे रहे हो आप, जो कुछ भी दे रहे हो ना, आप उसी चीज़ के रिसीविंग मोड में हो। बस इतना ध्यान देना है। आप जो कुछ भी दे रहे हो, जो कुछ भी आपने अंदर बैठा रखा है ना, वही चीज़ आपकी फीलिंग बन करके उभर करके आ रही है और वही असलियत है, वही आप अट्रैक्ट कर रहे हो, वही आपको मिल रहा है। और अगर ये गहरी बात हम इस तरह से आसानी से उतारें और अपने आप को डेली बैठ करके चेक करें, महसूस करें, देखें कि मेरा रिसीविंग मोड क्या है, अभी इसी वक्त का क्या है। क्योंकि ऊपर से अगर छप्पर खुल रहा है तो वो मेरे ऊपर बिल्कुल वही खुल रहा है जिस चीज़ के लिए मैं रिसीव करने के लिए तैयार हूँ। और मैं रिसीव करने के लिए क्या तैयार हूँ? अगर अंदर से पेन तो फिर पेन, गरीबी तो फिर गरीबी, पैसा तो फिर पैसा, खुशी तो फिर खुशी।
अंदर से संतुष्ट होना तो फिर संतुष्टि, वो सारी चीज़ें अपने आप होने लगेंगी जो आपको संतुष्ट करें, वो सारी चीज़ें अपने आप होने लगेंगी जो आपको खुश करें, वो सारी चीज़ें अपने आप होने लगेंगी, वो रास्ते आपको अपने आप दिखने लगेंगे जो आपके लिए वो रिसीविंग मोड में काम कर रहे हों। अगर वो दर्द के हैं तो फिर दर्द के। ये बात बहुत गहरी है और अगर हमें इस कहावत के थ्रू इसे समझना है तो अगर हम इस तरह से समझ जाएंगे तो आसान है हमारे लिए। तो अभी इसी वक्त आप जैसा भी फील कर रहे हैं, ये आपके हाथ में है कि आप इसे चेंज करें। थोड़े से एफर्ट्स डालें, कॉन्शियसली एफर्ट्स डालें। अगर ऐसे नहीं डाल पा रहे हैं तो, नहीं हो पा रहा है खुद से, नहीं आ रही है वो हिम्मत, तो भी एफर्ट्स डालें, डालें, उठें, खड़े हों और दौड़ना शुरू करें। ये आपकी ज़िंदगी है। फीलिंग आप अपनी बदल सकते हैं, आपकी जगह आकर के कोई और आपकी फीलिंग नहीं बदल सकता। आपके बजाय कोई और आपके अंदर घुस करके आपके उन सारे वुंड्स को नहीं हटा सकता। आपके हैं, आपको ही हटाने पड़ेंगे। आपको खुद को रिसीविंग मोड में लाने की तैयारी खुद से करनी पड़ेगी। इस दुनिया की कोई ताकत नहीं है जो आपको वो रिसीविंग मोड में लाने की तैयारी करे। और ये वीडियो भी अगर आज आपके सामने पड़ गया है ना, तो आप यकीन मानिएगा कोई रास्ता है जो खुला है आपके लिए। कोई तो ऐसा रास्ता है जो खुला है आपके लिए। रिसीविंग मोड को आप कायदे से समझ जाएं और समझ जाएं, उसको समझदारी से अपनी लाइफ में उतारें। हर पल, हर घंटे, हर दिन को रिसीविंग मोड में लाने की तैयारी पर हो जाएं तैयार, क्योंकि रिसीव तो आप कर ही रहे हैं हर पल, हर घंटे, हर दिन, हर महीने। पर क्या वो जो क्या है वो आपके हाथ में है। आप उसके क्या को ऐसे भी बदल सकते हैं, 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 जैसे चाहें वैसे बदल सकते हैं। ये आपके हाथ में है। Bhagwan ji jab dete hain तो Chappar faad करके dete hain, लेकिन कब? जब आप तैयार होते हैं। आप तैयार हैं? जिस भी चीज़ के लिए तैयार हैं वो आप महसूस कर रहे हैं। सिंपल। अपना अपना रखिए ख्याल, अपने आप से कीजिए ढेर सारा प्यार, ताकि आप अट्रैक्ट करें ढेर सारा प्यार। I love you all. Tata.